Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक न्यू स्टाइल का कैप का डिज़ाइन लेके आई हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को आप बच्चों के लिए भी बना सकते हैं और बड़ों के लिए भी बना सकते हैं। देखिए अभी मैं आपको बेबी के लिए बना के दिखा रही हूँ। देखिए सबसे पहले मैंने इसमें 26 फंदे लिए हैं, ठीक है। 26 फंदे लेने के बाद देखिए मैंने दो सिलाइयों में देखिए सिंगल वूल से आपको ये फंदे डालने हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा बैक साइड है, तो बैक साइड से हम इसे पूरा उल्टा उल्टा बुन के रेडी करेंगे। ये देखिए देखिए फ्रेंड्स, इस कैप को आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन आप अपने हिसाब से इसमें रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा सुंदर कैप बन के रेडी होती है। देखिए पहनने के बाद इस कैप का लुक बहुत ज़्यादा सुंदर आता है और बहुत कम वूल में ये बन के रेडी हो जाती है और बहुत कम टाइम लगता है फ्रेंड्स इस कैप को बनाने में। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी बैक साइड से फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये हमारी राइट साइड है, ठीक है। अब हम यहाँ से डिज़ाइन निकालना स्टार्ट करेंगे। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, देखिए ये साइड में हमें एक चेन निकालना बहुत ज़रूरी है। इस कैप का लुक इस चेन से बहुत ही अच्छा आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम चेन निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, चेन निकालने के लिए सिंपल आपको देखिए राइट साइड है तो ये फंदा आप इस तरीके से देखिए ऐसे निकालेंगे और ये धागा आगे कर लेंगे और इसे टाइट करना है, ठीक है। तो ऐसे में आपकी चेन निकल जाएगी और हर रो में आपको ये इस टाइप का करना है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, दो फंदे उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा एज स्टिच हो गया, दो फंदे उल्टे, फिर हम धागा बैक करेंगे, ठीक है। धागा बैक करेंगे और देखिए इन चार फंदों में हमें डिज़ाइन डालना है। ये देखिए, तो देखिए पहले सेकंड वाले फंदे को हम इस तरीके से बुनेंगे। ये देखिए सेकंड फंदा बुना, फिर हम फर्स्ट वाला फंदे को सीधा बुनेंगे ऐसे, ठीक है। अब इन दो फंदों में हमें क्या करना है, पहले बैक वाला फंदा बुनेंगे ऐसे, फिर हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये चार फंदों में हमने ये बुनाई डाल ली। फिर हमें क्या करना है, धागा आगे करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे। ये देखिए दो फंदे उल्टे बुने। देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा क्या करना है, बीच में हमें आठ फंदे सीधे बुनने हैं, ठीक है। ये दो उल्टे बुन लिए, उसके बाद हमें आठ फंदे सीधे बुनने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ फंदे सीधे बुन लिए। उसके बाद धागा आगे करेंगे, फिर सेम जो फंदे हमने यहाँ बुने वो ही हमें इधर बुनने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्या किया था, दो फंदे उल्टे बुने थे, ये देखिए। फिर धागा बैक करेंगे और इन चार फंदों में हमें डिज़ाइन डालना है। तो पहले देखिए सेकंड वाला फंदा बुनेंगे ऐसे, ये देखिए ये बुन लिया। फिर देखिए ये वाला फर्स्ट वाला फंदा बुनेंगे सीधा, ये देखिए। उसके बाद इस साइड में हमें क्या करना है, पहले हमें बैक वाला फंदा बैक साइड से इस तरीके से बुनना है, ये देखिए ऐसे बुनेंगे। फिर हमें आगे वाला फंदा बुनना है सीधा, ये देखिए ऐसे बुन लिया, ठीक है। अब धागा आगे करेंगे, फिर हमें लास्ट में दो फंदे उल्टे बुनने हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये एज स्टिच है तो हम इसे उल्टा ही बुनेंगे लास्ट में, ठीक है, ऐसे। अब फिर हमारी बैक रो आ गई है।
देखिए फ्रेंड्स, बैक रो में हमें क्या करना है, ये हमें हर रो में हमें चेन निकालनी है। तो चेन निकालने के लिए सिंपल हमें देखिए ये फंदा हम ऐसे सीधा निकालेंगे ऐसे और इसे टाइट खींच के आगे कर लेंगे, ठीक है। इतने में हमारी चेन निकल जाएगी। और ये बैक रो है, ये बैक रो हमारी पूरी उल्टी उल्टी बुन के कंप्लीट होगी। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स हमारी ये बैक रो कंप्लीट हो गई है। फिर से हमारी राइट रो आ गई है। देखिए राइट रो में हमें क्या करना है, ये देखिए पहला तो हमें चेन निकालनी है। देखिए सिंपल फंदा सीधा निकाल के धागा आगे करना है, ऐसे में चेन आ जाएगी। फिर ये दो फंदे जो उल्टे हैं ये उल्टे जाएंगे, ठीक है। फिर धागा बैक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स अभी हमने ये डिज़ाइन इस तरीके से खोला, अब हमें इस डिज़ाइन को बंद करना है, ठीक है। बंद करने के लिए हमें क्या करना है, पहले हमें देखिए जब हमने फर्स्ट टाइम किया था तो पहले हमने ये सेकंड वाला बुना था, फिर ये बुना था, फिर हमें बैक साइड से बुना था। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें पहले ये फंदा ये देखिए इस तरफ से, ठीक है, फर्स्ट वाले फंदे को बैक साइड से ऐसे बुनना है, ये देखिए, फिर सेकंड वाले को उसके बाद बुनना है ऐसे, ठीक हो गया। और इस साइड वाले में हमें देखिए लास्ट टाइम हम बैक साइड से बुन रहे थे, लेकिन अभी हमें क्या करना है, ये फंदा पहले सेकंड वाला बुनना है। ये देखिए ऐसे बुनेंगे आगे से और फिर सेकंड वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स ये हमें हमारी ये डब्बी बंद हो गई है, ठीक है। एक बार ये डब्बी खुली उसके बाद एक बार बंद हो गई है। देखिए फ्रेंड्स अभी एक ही डिज़ाइन निकला है तो अभी आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा होगा। अभी जब हम बनाते जाएंगे तो फिर आपको ये क्लियर दिखेगा। आप देखिए धागा आगे करेंगे और देखिए दो फंदे हमारे उल्टे हैं, इसके बाद ये हम उल्टे बुन लेंगे, ठीक है। आप धागा बैक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें डिज़ाइन निकालना है, ठीक है, बीच में। तो हमें क्या करना है, ये देखिए जैसे एक दो तीन चार, चार फंदे ये हैं, चार फंदे ये हैं, तो हमें चार फंदे छोड़ के पीछे के चार फंदे पहले बुनने हैं, ठीक है। आप ये देख लीजिए कि जब आप ये डिब्बी बंद कर रहे हैं एक बार, तब हम इस, इसे खोल रहे हैं, ठीक है। तो ये चार फंदे हो गए। तो अभी हमें क्या करना है, ये देखिए पांचवा फंदा है। देखिए फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो इन्हें निकाल के इन्हें पीछे करके भी बुन सकते हैं, लेकिन ये वाला मेथड ईजी है, तो आप इस तरीके से ट्राई करें तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा। ये देखिए एक यहीं पे बुनना है, थोड़ा सा ढीला करके, ये देखिए दो, ये देखिए इस तरीके से निकालेंगे, ये देखिए तीन और ये चार। देखिए चार फंदे हमने ऐसे बुन लिए यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, ये देखिए पीछे ये चार फंदे ऐसे निकाल के ये पीछे वाले गिरा के ये चार आगे वाले हमें देखिए इस तरीके से हमारी लेफ्ट वाले निडल में लेने हैं। ये देखिए ऐसे ले लेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब ये चार फंदे हमने उठा लिए। अब हम इसके बाद इन चार फंदों को सीधा बुन लेंगे ऐसे, एक दो तीन और चार। ये देखिए, ठीक है, ये हमारी स्टार्टिंग है बुनाई की। आप देखिए धागा आगे करेंगे, अब जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनने हैं। ये देखिए दो फंदे हमारे उल्टे हो गए, फिर धागा बैक करेंगे और ये देखिए ये डिब्बी अभी खुली है, अब हमें इसे बंद करना है। तो बंद करने के लिए हमें क्या करना है, पहले हमें बैक साइड वाला सेकंड नंबर का फंदा बुनना है बैक साइड से, फिर हमें आगे से बुनना है ऐसे। फिर इस साइड से हमें क्या करना है, देखिए पहले हमें आगे वाला फंदा बुनना है ऐसे, फिर उसके बाद वाला फंदा बुनना है ऐसे। ये देखिए अब हमारी डिब्बी बंद हो गई है, ठीक है। एक बार हमारी डिब्बी खुल रही है और एक बार हमारी डिब्बी बंद हो रही है। अब देखिए लास्ट में दो फंदे उल्टे हैं और ये तीसरा फंदा एज स्टिच है, इसे भी हम बैक साइड से उल्टा ही बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब फिर से बैक रो आ गई है। देखिए फ्रेंड्स बैक रो में हमें क्या करना है, ये फंदा निकालेंगे, धागा आगे करेंगे ऐसे, और बाकी ये पूरी रो हमारी उल्टी उल्टी बुन के कंप्लीट होगी। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये बैक रो कंप्लीट हो गई है, फिर से हमारी ये राइट रो आ गई है। देखिए इसमें हमें क्या करना है, ये देखिए अभी आपको हल्का हल्का डिज़ाइन इसका नज़र आने लगा होगा। आप देखिए फिर से साइड में चेन निकालेंगे ऐसे, सिंपल फंदा निकालना है और धागा आगे करना है, ठीक है। फिर एक दो उल्टे हैं हमारे, ठीक है। फिर धागा बैक करेंगे। अब देखिए फिर से हमें इस बुनाई को खोलना है, ठीक है। तो खोलते टाइम हम क्या कर रहे हैं, पहले सेकंड वाले फंदे को बुन रहे हैं आगे से, ठीक है। बंद करते समय बैक साइड से बुन रहे हैं और खोलते टाइम आगे से, ठीक है। ये आगे से बुना, फिर इसके बाद सेकंड वाला ऐसे बुना, फिर हमें इस साइड से देखिए बैक साइड से ये फंदा ऐसे बुनेंगे ऐसे, और फिर आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए ये डिज़ाइन हमारा अभी खुल गया है, ठीक है। ये ऐसे खुला था फिर बंद हुआ था, अभी ये फिर से खुल गया है। फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे, फिर से धागा बैक करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स अभी हम हमने ये डिज़ाइन निकाला था, अब हमें क्या करना है, ये डिज़ाइन हमारा फोर रोज़ के बाद निकलेगा, ठीक है। तो ये बीच के आठ फंदे हमें सिंपल सीधे सीधे बुनने हैं। ये देखिए ये हम सीधे बुन लेंगे। ये देखिए ये आठ फंदे हमारे सीधे हो गए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये नीचे वाली बुनाई हमने जब ये वाला डिब्बा हम बंद कर रहे थे तब हमने निकाला था, ठीक है। तो अभी हमारी ये दो, ये थर्ड रो चल रही है, ठीक है। अब हम धागा आगे करेंगे, दो फंदे हमारे उल्टे हैं, धागा बैक करेंगे, फिर से इस डिब्बी को हमें खोलना है। तो देखिए सेकंड वाले फंदे को हम पहले ऐसे बुनेंगे, फिर हम फर्स्ट वाले फंदे को बुनेंगे, फिर इस साइड से हम पहले बैक वाले फंदे को बुनेंगे ऐसे, फिर हम आगे वाले फंदे को बुनेंगे ऐसे। ये देखिए, ठीक है। फिर लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे, एक दो फंदे उल्टे, और ये तीसरा फंदा भी हम उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स फिर से हमारी ये बैक रो आ गई है। देखिए बैक रो में देखिए चेन निकालनी है, बाकी बैक रो हमारी पूरी उल्टी बुन के कंप्लीट होगी। ये देखिए देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये बैक रो कंप्लीट हो गई है, फिर से हमारी राइट रो आ गई है। देखिए राइट रो में हमें क्या करना है, ये देखिए, ये देखिए, ये हम, हमने साइड में चेन निकाली, धागा आगे करेंगे, दो फंदे हमारे उल्टे, उसके बाद धागा बैक करेंगे और ये वाला डिज़ाइन डिब्बी अभी हमें बंद करनी है। तो देखिए बंद करते टाइम हम क्या कर रहे हैं, पहले हम बैक साइड से बुन रहे हैं, ये देखिए बैक वाला फंदा बुनेंगे, फिर हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे, ठीक है। फिर हम यहाँ से आगे वाला फंदा बुनेंगे, ये देखिए, और फिर हम बैक वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स, फिर से हमारी ये डिब्बी बंद हो गई है। अब धागा आगे करेंगे और देखिए एक दो उल्टे बुनेंगे, फिर धागा बैक करेंगे। अभी भी हमें ये सारे फंदे सीधे बुनने हैं। ये देखिए बीच के आठ फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये देखिए आठ फंदे सीधे बुने, उसके बाद धागा आगे करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बुनेंगे ऐसे, फिर धागा बैक करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स ये डिब्बी अभी खुली है, अब इसे बंद करना है। तो देखिए पहले हम ये बैक वाला फंदा बुनेंगे ऐसे, ये फंदा बुना, उसके बाद हम आगे वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए अब इस साइड से हमें पहले सेकंड वाला फंदा आगे से बुनना है बंद करते टाइम डिब्बी को। ये देखिए फिर फर्स्ट वाला फंदा बुनेंगे ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स ये डिब्बी बंद हो गई, फिर धागा आगे करेंगे और देखिए दो फंदे उल्टे बुनेंगे और फिर देखिए थर्ड वाला फंदा भी हमारा उल्टा जाएगा। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स चेन इस तरीके की आ रही है इसमें, ठीक है। अब हमारा फिर से बैक रो आ गई है। ये देखिए बैक रो में हमें क्या करना है, ये देखिए पहला चेन निकालेंगे, उसके बाद धागा आगे करेंगे, पूरी रो हमारी उल्टी उल्टी बुन के कंप्लीट होगी। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये बैक रो कंप्लीट हो गई है। अब फिर से हमारी ये राइट रो आ गई है। देखिए राइट रो में हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके का डिज़ाइन दिख रहा है। ये देखिए हल्का हल्का आपको दिखने लगा होगा। आप देखिए फिर से हमें ये देखिए ये हमने चेन निकाली, उसके बाद धागा आगे करेंगे, दो फंदे हमारे साइड में उल्टे हैं, ठीक है। फिर धागा बैक करेंगे, ये चार फंदों का हमारे डिब्बा है, ठीक है। इसे हमें अब खोलना है। देखिए खोलते टाइम हमें ये देखिए पहले हमें सेकंड वाला फंदा बुनना है, फिर हमें फर्स्ट वाला फंदा बुनना है ऐसे। फिर देखिए इधर से हमें पहले सेकंड वाला फंदा बुनना है और फिर फर्स्ट वाला फंदा बुनना है। ये देखिए ये हमारे डिब्बी फिर से खुल गई है, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे ऐसे, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स जब हमारी ये डिब्बी बंद हो रही थी, ठीक है, तो तब हमने ये नीचे वाला डिज़ाइन बनाया था। अब ये डिब्बी खुल रही है, ठीक है। ये डिब्बी बंद हुई, फिर एक डिब्बी बंद हुई, एक डिब्बी खुली, फिर जब हमारी सेकंड वाली डिब्बी खुल, खुल रही है तो तब हम ये डिज़ाइन निकाल रहे हैं, ठीक है, ये वाला। तो फिर अब हमें यहाँ पे डिज़ाइन निकालना है। ये चार फंदे हमारे आ, सीधे हैं, तो ये बैक वाले चार फंदे हमें पहले बुनने हैं। ये देखिए ऐसे एक, ये देखिए इन्हें हल्का ऐसा ढीला कर लीजिए आप ऐसे, उसके बाद ये इजीली बुने जाते हैं। ये देखिए दो, ठीक है, फिर ये तीन, तीन और ये चार, ठीक है, चार फंदे हो गए। अब हम देखिए इन्हें इस तरीके से देखिए ये सारे हम ऐसे निकालेंगे ऐसे, और फिर जो शुरू के चार फंदे हैं ये फंदे हमें इस तरीके से लेने हैं। ये देखिए ये चार फंदे हमने ले लिए। अब ये चार फंदे हमें सीधे बुनने हैं। ये देखिए ऐसे, एक, दो, तीन और चार। देखिए चार, ठीक है, ये चार फंदे बुन लिए। देखिए इस तरीके की हमारी है बीच में डिज़ाइन निकला है। अब फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा बैक करेंगे और फिर ये डिज़ाइन हमारा खुलेगा इस तरीके से। ये देखिए एक और ये बैक वाला बुनेंगे ऐसे, ठीक है। खोलते टाइम हमें एक पहले आगे से फिर बैक साइड से बुनना है और बंद करते टाइम हमें पहले बैक साइड से और फिर फ्रंट से बुनना है ऐसे। ये देखिए ये खुल गया। अब धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो फंदे उल्टे और ये तीसरा फंदा भी हम उल्टा बुन लेंगे ऐसे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये हमारी राइट रो कंप्लीट हो गई है। अब इसी तरीके से हमें ये पूरा कैप का लेंथ कंप्लीट करनी है। देखिए फ्रेंड्स सेम यही आपको रिपीट करना है, ठीक है। तो आपका ये कैप का लेंथ कंप्लीट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स मैं ये कैप की लेंथ कंप्लीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये कैप की लेंथ कंप्लीट हो गई है। देखिए अब आपको डिज़ाइन डिज़ाइन इसका क्लियर दिख रहा होगा। ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन बन के रेडी हुआ है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ तक मैंने बना के रेडी किया है। देखिए फ्रेंड्स मैं इसको मेज़र करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इंच टेप से, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारा, ये देखिए सेवनटीन इंच बन के रेडी हुआ है, ठीक है। ये सेवनटीन इंच है। देखिए फ्रेंड्स आप जिसके लिए भी बना रहे हैं इस तरीके से उसकी सर की आप गोलाई ले लीजिए ऐसे, ठीक है। ऐसे गोलाई ले लेंगे, फिर उसके बाद जितना आपका मेज़र करके यहाँ पे आएगा उतना आपको इसका लेंथ रखना है, ठीक है। देखिए मैं जिसके लिए बना रही हूँ तो उसका मैंने इस तरीके से मेज़र किया था, तो ये इस तरीके से आ रहा था, तो मेरा सेवनटीन इंच इसका आया, तो मैंने इसको सेवनटीन इंच बना के रेडी किया है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जैसा मैंने आपको नीचे बताया था सेम वही आपको रिपीट करना है, तो इस तरीके का आपका ये बन के रेडी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, अब जैसे फंदे हमने यहाँ पे जिस जितने ढीले या टाइट डाले थे सेम वैसे ही हमें इसे इधर घटाना है। तो देखिए सिंपल घटाते टाइम देखिए दो का एक दो का एक करके हमें ये फंदे घटाने हैं। ये देखिए दो का एक, ये देखिए दो का एक, देखिए आपको बराबर घटाने हैं क्योंकि आपको दोनों को सिलना है, तो ऐसा ना कि कोई बड़ा कोई छोटा हो जाए, ठीक है। तो दोनों को आप इस तरीके से घटाएं कि वो बिल्कुल इक्वल हों। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैं ये फंदे घटा लूँगी। देखिए फ्रेंड्स हमारे ये सारे फंदे घट गए हैं। ये देखिए अब हम यहाँ पे एक नोट लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से घट गए हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, नोट लग गई और देखिए ये दोनों हमारे इस तरीके से बराबर हो रहे हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसमें फंदे उठाने हैं, ठीक है। फंदे उठाने के लिए देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, ये देखिए इसमें दो तरीके से आप फंदे उठा सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ से भी फंदे उठा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से सिंपल, देखिए मैं आपको सिर्फ दिखा रही हूँ क्योंकि मैं इस तरीके से नहीं उठाऊंगी अभी। ये देखिए इस तरीके से भी आप फंदे उठा सकते हैं ऐसे, यहाँ से अगर आपको उठाना है। अगर आप चाहते हैं कि ये कैप थोड़ा सा यहाँ से डबल टाइप की आपको दिखे तो आपको फंदे यहाँ से उठाने होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैं यहीं से फंदे उठा के दिखाऊंगी आपको। ये देखिए यहाँ से हमें क्या करना है, ये देखिए जो आपको, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स मैं फंदे यहाँ से उठाऊंगी, ठीक है, इतना पोर्शन मेरे को ऊपर रखना है एक्स्ट्रा। तो देखिए जो हमारा ये वाला डिज़ाइन है, ठीक है, इसके बगल से जो ये हमारे उल्टे फंदे थे बीच में, ये वाले फंदे के यहाँ से मैं फंदे उठाऊंगी। तो देखिए सिंपल आपको यहाँ से देख लेना है कि हमारे उल्टे फंदे कहाँ से स्टार्ट थे। देखिए फ्रेंड्स ये उल्टे फंदे की आपको ये रो दिख रही होगी, ठीक है। ये देखिए ऐसे उठाएंगे हम फंदे, ये देखिए ये बिल्कुल लाइन से आपके फंदे उठ जाएंगे, ये देखिए, ठीक है। देखिए एक फंदा ये है, ये ये बिल्कुल आपको लाइन से दिख जाएंगे फंदे। ये देखिए इस तरीके से हम ये फंदे उठा लेंगे, ये ये देखिए बिल्कुल लाइन से उठेंगे फ्रेंड्स आपके फंदे। ये देखिए आपको दिख रहे होंगे। इस तरीके से हम ये सारे फंदे उठा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ से यहाँ तक ये सारे फंदे उठा लिए हैं, ठीक है। और ये देखिए बैक साइड आ गई मेरी। अब अब देखिए फ्रेंड्स मैं इसे दो कलर्स का बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैं कलर चेंज करूँगी, ठीक है। अगर आप चाहें तो एक कलर का बना सकते हैं जिस कलर का आपने ये बनाया, लेकिन मैं इसको दो कलर्स का बना रही हूँ क्योंकि ये बच्चों के लिए है तो दो कलर्स में ज़्यादा सुंदर लगेगा, ठीक है। तो मैं अब यहाँ पे सेकंड कलर अटैच करके आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स अब हमें यहाँ से सेकंड कलर लगा के ये फंदे बढ़ाने हैं। देखिए जितने भी यहाँ पे फंदे हैं, ठीक है, मुझे यहाँ से ऊपर सेवेंटी फंदे रखने हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से सेवेंटी फंदे रखूँगी। देखिए फ्रेंड्स अगर आपके उठाते टाइम सेवेंटी फंदे उठ गए हैं तब तो बिल्कुल सही है, अगर कम उठे हैं तो आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे सिक्सटी फंदे उठे हैं अभी, तो मुझे दस फंदे बीच में बढ़ाने हैं, तो बीच में जहाँ पे गैप होगा हम वहाँ पे बढ़ा लेंगे। और देखिए आप यहाँ पे हम सेकंड कलर अटैच कर रहे हैं। ये देखिए बैक साइड है तो हम उल्टा उल्टा बुन के इसको रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैं इसे उल्टा उल्टा बुन के रेडी कर लूँगी। और देखिए जहाँ पे फंदे कम है, ये देखिए ऐसे उठा लेंगे। देखिए मुझे दस फंदे कवर करने हैं तो मैं दस फंदे कवर कर लूँगी। आपको जितने फंदे रखने हैं जिसके लिए भी आप बना रहे हैं उसके हिसाब से, तो आप वैसे कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स मैं ये पूरी रो कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल नॉर्मल है, ये देखिए इस तरीके से आपको बुनना है, ठीक है। ये देखिए ये कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने सारे फंदे बुन लिए हैं, देखिए उल्टे उल्टे बुन लिए हैं, जहाँ जहाँ पे हमें ज़रूरत थी वहाँ पे मैंने फंदे बढ़ा लिए। तो ये मेरे पास यहाँ पे सेवेंटी फंदे हो गए हैं, ठीक है। अब देखिए अब हमें इसका कैप की लेंथ कंप्लीट करनी है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स ये राइट साइड है तो मैं इसे देखिए दो उल्टे दो सीधे करके हम मैं बनाना चाहती हूँ। देखिए ये देखिए दो उल्टे दो सीधे। देखिए दोनों साइड से हमें सेम ही बुनना है, ठीक है। जो फंदे हम अभी उल्टे बुन रहे हैं वो हम बैक साइड में दो सीधे बुनेंगे और जो दो सीधे बुन रहे हैं वो बैक साइड में दो उल्टे बुने जाएंगे। तो इस तरीके से हमारी इस कैप की लेंथ कंप्लीट होगी। ये देखिए दो उल्टे, दो सीधे, धागा आगे, दो उल्टे। और देखिए देखिए फ्रेंड्स जब तक यहाँ पे तक होगा तब तक थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगी बुनने में, क्योंकि ये देखिए इस तरीके से डबल हो जा रहा है यहाँ पे। जैसे ये ऊपर होगा तो फिर बहुत अच्छी तरीके से आप इसे बुन पाएंगे। ये देखिए दो उल्टे, धागा बैक, दो सीधे। देखिए फ्रेंड्स मेरा ये एक कलर से सिक्स रोज़ हो गया, ठीक है। अब मैं सिक्स रोज़ इसमें येलो कलर से बुनूंगी। तो देखिए अब बैक साइड से हम कलर चेंज कर लेंगे। ये देखिए, ठीक है, सिक्स रोज़ मैं येलो कलर से बुनूंगी और देखिए ऐसे ही बुनना है हमें, दो उल्टे दो सीधे, इसी तरीके से बुनना है, ठीक है। ये देखिए दो सीधे, धागा आगे, दो उल्टे। देखिए फ्रेंड्स ऐसे बुनते हुए मैं इसे पूरा कंप्लीट करूंगी, ठीक है। छः छः रोज़ हमने ये बुनना है। देखिए अगर आपको कम बुनना है तो आप कम भी बुन सकते हैं, दो दो रोज़ भी बुन सकते हैं, चार चार भी, और लेकिन मैंने ये छः छः रोज़ बुनी है, ठीक है। छः रोज़ मैं गाजरी कलर से बुनूंगी और छः रोज़ येलो कलर से। तो देखिए फ्रेंड्स अब मैं इस कैप की लेंथ कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये कैप की लेंथ कंप्लीट हो गई है। ये देखिए मैंने आपको यहाँ से बना के दिखाया था। देखिए मैंने ये सिक्स रोज़ मैंने गाजरी कलर से बुना और सिक्स रोज़ येलो कलर से। देखिए ऐसे बुनते हुए मैंने ये यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। और देखिए फ्रेंड्स अगर धारियाँ गिनेंगे हम तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः धारियाँ हमारी गाजरी कलर से हैं। एक दो तीन चार पाँच छः, छः धारियाँ हमारी येलो कलर से है। और देखिए फ्रेंड्स अगर आप इंच टेप से इसे मेज़र करेंगे तो ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स हम बॉटम से ही इसकी नाप लेंगे। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये, ये देखिए ये आठ इंच, साढ़े आठ इंच के करीब है ये देखिए, ठीक है। ये साढ़े आठ इंच है। देखिए लेंथ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने साढ़े आठ इंच बना के रेडी किया है। अब इसकी लेंथ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फ्रेंड्स अब हम इसके फंदों की घटाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स फंदे हमें इसके इस तरीके से, देखिए ये धागा हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेंगे। देखिए फ्रेंड्स हम सुई में धागा डालेंगे, ये देखिए। और हमें क्या करना है, ये जितने भी फंदे हैं, ठीक है, ये सारे फंदे हमें सुई में लेने हैं। ये देखिए एक एक करके आप इन फंदों को इस तरीके से सुई में ले लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम सारे फंदे सुई में ले लेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम सारे फंदे ये देखिए सुई में ले लेंगे और उसके बाद हम इसे इस तरीके से खींच लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स हमें ये देखिए इस तरीके से खींचना है, ये देखिए बिल्कुल टाइट करना है। और ये बैक वाला पोर्शन है हमारा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स बैक साइड को हमें इसे ये देखिए इस तरीके से, ठीक है, ये देखिए ये बैक वाला पोर्शन है, तो बैक वाले पोर्शन में हमें इस तरीके से इसे पूरा खींचना है। और जहाँ से हमने फंदा ये देखिए स्टार्ट किया था उठाने, ये देखिए यहाँ पे हमें इसे टक करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे ये देखिए टाइट कर लेंगे और एक नोट हम यहाँ पे और लगा लेंगे।
ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने यहाँ पे नोट लगा लिया है। अब देखिए हमें क्या करना है, ये देखिए अब हम इस साइड से पहले इसकी सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ये नीचे वाला पोर्शन है जो हमने अलग बुन के रेडी किया था। अब देखिए हमें इसे क्या करना है, ये देखिए इन दो को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है और देखिए यहाँ पे हमारे पास धागा है, इस धागे से हम इसकी सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इन दो पार्ट्स को हमें जॉइंट करना है। ये देखिए, ये देखिए नीचे बिल्कुल साइड में हमें इसे इसके साथ अटैच करना है ऐसे। ये देखिए इस तरीके से हम अटैच करेंगे और यहाँ पे हमें इसे थोड़ा सा पक्का भी बनाना है। ये देखिए, क्योंकि यहीं से हमें कैप पहननी है। ये देखिए दो तीन नोट आप यहाँ पे लगा लीजिए ऐसे। ये देखिए ये हो गया। अब हमें इसे यहाँ से यहाँ तक सिलना है। ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसे इस तरीके से सिल लीजिए। ये देखिए बहुत इजीली सिल जाता है ये। ये देखिए ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने कोने तक सिल लिया इसको। अब यहाँ पे हम इस पर नोट लगा लेंगे। ये देखिए ये हमने यहाँ पे नोट लगा ली। एक नोट और लगा लीजिए आप इसमें। ये देखिए ये नोट लगा ली। अब देखिए फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, ये वाला पार्ट हमने अलग से लिया, ठीक है। अब ये जहाँ से हमने फंदे उठाए थे ये वाला पार्ट है, तो ये वाले पार्ट को हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरीके से ये बाहर वाला पार्ट हमें ऐसे ये अलग सिलना है, ठीक है। ये देखिए ये वाला पार्ट हमारा अंदर ये अलग रहेगा, क्योंकि इससे हमारा क्या होगा कि डबल लुक वाली कैप बन के रेडी होगी। देखिए वो पार्ट हमने अलग सिल लिया ऐसे, ठीक है। अब जो हमने फंदे उठाए थे ये पार्ट हमें अलग सिलना है ऐसे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास यहाँ पे धागा है, तो इसी धागे को हम यहाँ से यहाँ पे ले जाएंगे ऐसे, ठीक है। इस तरीके से यहाँ अटैच कर लीजिए और यहाँ पे एक नोट लगा लीजिए इस तरीके से। ये देखिए अब हमें क्या करना है, ये देखिए इसे इसे आपको इसके साथ अटैच नहीं करना है, इससे आप नीचे कर लीजिए और ये देखिए ऐसे धारियों से धारियाँ मिलाते हुए, ठीक है। पहले आप इसे साइड में ऐसे अटैच कर लीजिए ऐसे। ये देखिए ऐसे अटैच कर लेंगे। ये देखिए ये अटैच हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, धारियों से धारियाँ हमें मिलाते हुए इसे पूरा सिलना है यहाँ तक। ये देखिए इस तरीके से हम सिलेंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक हमारा ये सिल के रेडी हो गया है। और देखिए यहाँ पे हम इसके साथ इसे अटैच कर लेंगे ऐसे, ठीक है। ये देखिए जिससे कि ये खुले ना। ये देखिए अब देखिए फ्रेंड्स हमें क्या करना है, देखिए हमारे पास धागा है, इसी धागे में हम ये देखिए सुई डाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स अब हमने ये धागे में सुई डाल लिया। अब देखिए अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, एक pom pom लगाना है। तो पहले हम अपने कैप को सीधा कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमने कैप सीधी कर ली है, ठीक है। ये कैप सीधी कर ली है, देखिए इस तरीके की दिख रही है। ये देखिए लुक वाइज ये इस तरीके की दिख रही है। अब हम इसमें pom pom लगाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने pom pom बना के रेडी किया है। ये देखिए, ये pom pom मैं काफ़ी बार आपको बनाना बता चुकी हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये pom pom बना के मैंने रेडी किया है। देखिए मैंने दो कलर्स का बनाया है, आप चाहें तो एक कलर का भी बना सकते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए जो हमने सुई में धागा डाला है इसे हमें देखिए बिल्कुल सेंटर से, ठीक है, यहाँ से हम इसे निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ से निकालना है, ठीक है, और इस pom pom को हमें इसके साथ अटैच करना है। ये देखिए यहाँ से हम सुई डालेंगे, ये देखिए इसके बीच से हम सुई डालेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और बिल्कुल सेंटर में। देखिए फ्रेंड्स, इसे टाइट करके आपको बिल्कुल सेंटर में रखना है। ये देखिए, ठीक है, सेंटर में रखेंगे और यहाँ से देखिए ऐसे डाल के और इसे हमें नीचे से निकालना है। ये देखिए बैक साइड से आपको दिख रहा होगा यहाँ, ये देखिए, ठीक है, यहाँ से निकालेंगे और ये टाइट करेंगे। फिर से देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपको ये देखिए इस साइड से इसके साथ अटैच करते हुए आपको फिर से इसे ऊपर लेना है। ये देखिए ऐसे ऊपर लेंगे, ये टाइट करेंगे और फिर से आपको इसे ये देखिए इस तरीके से यहाँ से आपको फिर से अंदर लेके जाना है ऐसे। ये देखिए अंदर लेके जाएंगे ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, ठीक है। और ये जो धागे ऐसे हो रहे हैं तो इन्हें आप इस तरीके से खींच लीजिए, ठीक है, ये खुल जाएंगे ऐसे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स हमारा pom pom बिल्कुल रेडी हो गया। अब देखिए हमें बैक साइड में क्या करना है, ये देखिए इस साइड से हमें एक दो नोट लगा लेनी है। ये देखिए यहाँ पे आपको इस तरीके से नोट लगा लेनी है, ये देखिए, ठीक है, ऐसे नोट लगा लेंगे। ये देखिए एक दो नोट आप यहाँ पे लगा लीजिए जिससे कि ये खुले ना। ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे नोट लगा लिया। और देखिए फ्रेंड्स एक्स्ट्रा धागा हम यहाँ से कट कर लेंगे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स अब हम इस कैप को सीधा करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये कैप बनके रेडी हो गई है। और देखिए फ्रेंड्स ये कैप हमारी दो साल से लेके तीन साल तक के बेबी को आराम से आ जाएगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर कैप लग रही है। देखिए आपको यहाँ से थोड़ा सा ये पतला लग रहा होगा, लेकिन देखिए स्ट्रेचेबल कैप है ये। ये देखिए पूरा स्ट्रेच करती है ये। देखिए फ्रेंड्स पहनने के बाद इसका लुक बहुत ज़्यादा सुंदर आता है। और ये देखिए ये बुनाई जो हमने डाली थी इसका लुक भी ये देखिए ऐसे स्ट्रेच करने के बाद बहुत सुंदर आता है। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये कैप का डिज़ाइन पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you.